घर का भेदी लंका ढाए, नीचता की पराकाष्ठा, दोगले चरित्र वाले, खाए यहाँ की बजाय वहाँ की। आज ये सभी उपमाएँ, अलंकार जिस व्यक्ति के लिए व्यक्त किए जा रहे हैं, वो दुर्भाग्यवश भारत के उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। जी हाँ, बात हो रही है भारत के बारहवें उपराष्ट्रपति रह चुके मोहम्मद Hamid Ansari की, जो इन दिनों चर्चाओं के केंद्र में बने हुए हैं और ऐसी चर्चा जो विवादास्पद होने के साथ साथ अंसारी की देश विरोधी संलिप्तता की ओर सबका ध्यान आकर्षित कर रही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको बताऊँगी कि कैसे एकाएक ये प्रश्न उठने लगा है कि क्या देश के पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari sleeper cell थे। तो चलिए अविलंब आरंभ करते हैं। पाकिस्तान के एक पत्रकार नुसरत मिर्जा ने हाल ही में शकील चौधरी को दिए एक इंटरव्यू में सनसनीखेज दावा किया है। दरअसल पाकिस्तानी यूट्यूबर के साथ साक्षात्कार में नुसरत मिर्जा ने दावा किया कि उन्होंने 2005 से 2011 के बीच कई बार भारत का दौरा किया और पाकिस्तान की जासूसी एजेंसी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस यानी आईएसआई को अपनी यात्राओं के दौरान एकत्र की गई जानकारी को सौंप दिया। मिर्जा ने साक्षात्कार में अपनी 2010 की यात्रा का जिक्र किया। वो भारत के तत्कालीन उपराष्ट्रपति Hamid Ansari के निमंत्रण पर आतंकवाद पर एक सेमिनार में भाग लेने के लिए भारत आए थे। मिर्जा ने उल्लेख किया कि उनकी भारत की अंतिम यात्रा 2011 में हुई थी, जब वो भारत में मिल्ली गजट के प्रकाशक जफरुल इस्लाम खान से मिले थे। उन्होंने कहा कि इस यात्रा के दौरान उन्हें बहुत सी जानकारी मिली जो उन्होंने आईएसआई को दी। ट्विटर पर लोग Hamid Ansari और जफरुल इस्लाम खान के साथ साथ कांग्रेस पार्टी को भी कोस रहे हैं, जो उस वक्त केंद्र की सत्ता में थी। बात 2011 की है, जब मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। इससे बड़ी गद्दारी क्या होगी जब Hamid Ansari को कांग्रेस ने उपराष्ट्रपति बनाया और अंसारी ने ही भीतरघात करने का काम किया। इस तरह के प्रश्न उठते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, अगर किया तो। कांग्रेस ने वोट बैंक की राजनीति के लिए Hamid Ansari को उस पद पर पदासीन करा दिया जिसके वो कदाचित लायक नहीं थे। जो व्यक्ति अपने देश की संवेदनशील जानकारी आईएसआई को सिंह, चने, रेवड़ी समझकर बांट रहा हो, उसे आप क्या कहेंगे? देश के उच्चस्थ पद पर बैठा व्यक्ति देश को संभालने की जगह देश की बर्बादी सुनिश्चित कर रहा होगा, ऐसा किसी ने भूल कर भी नहीं सोचा होगा। लेकिन Hamid Ansari ने ऐसा किया और इसकी जानकारी वही दे रहे हैं जिन्होंने ये संवेदनशील जानकारी Hamid Ansari के हाथों प्राप्त की। इस तरह के आरोप लगते हैं। देशद्रोह का आरोप लगना वैसे तो मोहम्मद Hamid Ansari के लिए नया नहीं है। 2019 में भारतीय खुफिया जांच एजेंसी रॉ के पूर्व अफसर एन के सूद का एक ट्वीट वायरल हुआ था। सूद ने दावा किया था कि मैं तेहरान, ईरान में था और Hamid Ansari तेहरान में राजदूत थे। अंसारी ने तेहरान में रॉ इकाई के सदस्यों के जीवन को खतरे में डालने वाले रॉ सेटअप को उजागर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, लेकिन इसी व्यक्ति को लगातार दो बार उपराष्ट्रपति बनाया गया। इस पर भी उस समय बड़ा विवाद हुआ था। एन के सूद के बयानों से ही पता चलता है कि अंसारी ने 1990-92 के बीच ईरान में भारतीय राजदूत रहते हुए तेहरान में न केवल भारत के राष्ट्रीय हितों की सुरक्षा करने में नाकाम रहे थे, बल्कि ईरान की सरकार और उसकी खुफिया एजेंसी एस के की मदद भी की थी, जिसके कारण रॉ और उसके अभियानों को गंभीर नुकसान पहुँचा। अधिकारियों के मुताबिक चार बार भारतीय दूतावास में कार्यरत अधिकारियों और राजनयिकों का एस ने अपहरण किया और अंसारी ने जानबूझकर भारत के राष्ट्रीय हितों का ख्याल नहीं रखा। जिस व्यक्ति का इतिहास ही भारत के समूल नाश की योजना का रहा हो, वो देश का दो बार उपराष्ट्रपति इसी कांग्रेस और यूपीए सरकार के रहमो करम पर बन गया। देश की अखंडता देख ऐसे तत्वों के पेट में कल भी मरोड़े उठती थी, आज भी उठती हैं और आगे भी उठती रहेंगी। इस पूरे क्रम में यह सिद्ध होता है कि कैसे मोहम्मद Hamid Ansari ने देश के विश्वास को चूर चूर किया। आज भी यदि इतने बड़े खुलासे होने के बाद ऐसे तत्व जेल से दूर हैं तो ये शासन प्रशासन के मुँह पर बड़ा तमाचा है।